नमस्ते। आज जिस कहानी को मैं यहाँ प्रस्तुत कर रही हूँ वह है Bolne wali aurat. इसकी लेखिका हैं ममता कालिया और वाचन स्वर अल्पना वर्मा का। कहानी शुरू करते हैं। यह झाड़ू सीधी किसने खड़ी की? बीजी ने त्योरी चढ़ाकर विकट मुद्रा में पूछा। जवाब न मिलने पर उन्होंने मीरा को धमकाया, इस तरह फिर कभी झाड़ू की तो? वे कहना चाहती थी कि मीरा को काम से निकाल देंगी, पर उन्हें पता था नौकरानी कितनी मुश्किल से मिलती है। फिर मीरा भी तो वैसे ही हमेशा छोड़ू छोड़ू मुद्रा में रहती थी। मैंने नहीं रखी, मीरा ने ऐंठ कर जवाब दिया। क्यों रखी थी? तुझे इतना नहीं मालूम कि झाड़ू खड़ी रखने से घर में दलिद्दर आता है, कर्ज पड़ता है, रोग जड़ पकड़ लेता है। मैंने तो नहीं कभी सुना। कौन जान जाने कौन गांव की है तू? माँ के घर से कुछ भी तो सीख कर नहीं आई। काके का काम वैसे ही ढीला चल रहा है, तू और झाड़ू खड़ी रख, यही सीख है तेरी। मेरा ख्याल है झाड़ू गुसल खाने के बीचों बीच भीगती हुई पसरी हुई छोड़ देने से दलिद्दर आ सकता है। तिलियां गल जाती हैं, रस्सी ढीली पड़ जाती है और गंदी भी तो कितनी लगती है। आज मैंने माफ़ कर दिया, फिर कभी झाड़ू खड़ी ना मिले, समझी? इस बात में कोई तुक नहीं है बीजी, झाड़ू कैसी भी रखी जा सकती है। बीजी झुंझला गई। कैसी जाहिल और जिद्दी लड़की ले आया है काका। लाख बार कहा था इस कुदेसन से ब्याह ना कर, पर नहीं, उसके सर पर तो भूत सवार था। शिखा को हंसी आ गई। बीजी अपने को बहुत सही और समझदार मानती हैं, जबकि अक्सर उनकी बातों में कोई तर्क नहीं होता। उसे हंसते देखकर बीजी का खून खौल गया। इसे तो बिल्कुल भी अकल नहीं, उन्होंने मीरा से कहा। बीजी चाय पियेंगी? शिखा ने पूछा। बीजी उसकी तरफ पीट करके बैठी रही। शिखा की बात का जवाब देना भी ज़रूरी नहीं समझती। वैसे भी उनका ख्याल था कि शिखा के स्वर में खुशामद की कमी रहती है। शिखा ने चाय का गिलास उनके आगे रखा तो वे भड़क गईं। वैसे ही मेरा कब्ज के बारे बुरा हाल है, तू चाय पिला पिलाकर मुझे मार डालना चाहती है। शिखा ने और बहस करना स्थगित किया और चाय का गिलास लेकर कमरे में चली गई। शिखा का शौहर कपिल अपने घर वालों से इन अर्थों में भिन्न था कि आमतौर पर उसका सोचने का एक मौलिक मौलिक तरीका था। शादी के ख्याल से जब उसने अपने आसपास देखा तो कॉलेज में उसे अपने से दो साल जूनियर बीएससी में पढ़ती शिखा अच्छी लगी थी। सबसे पहली बात यह थी कि वह उन सब औरतों से एकदम अलग थी जो उसने परिवार और अपने परिवेश में देखी थी। शिखा का पूरा नाम दीपशिखा था, लेकिन कोई नाम पूछता तो वह महज नाम नहीं बताती। कहती, मेरे माता पिता ने मेरा नाम गलत रखा है, मैं दीपशिखा नहीं अग्निशिखा हूँ।
अग्निशिखा की तरह ही वह हमेशा प्रज्वलित रहती, कभी किसी बात पर, कभी किसी सवाल पर। तब उसकी तेज़ी देखने लायक होती। उसकी वक्तृता से प्रभावित होकर कपिल ने सोचा, वह शिखा को पाकर रहेगा। पढ़ाई के साथ साथ वह पिता के व्यवसाय में भी लगा था, इसलिए शादी से पहले नौकरी ढूँढने की उसकी, उसे कोई ज़रूरत ही नहीं थी। बिना किसी आडंबर, दहेज या नखरे के एक सादे समारोह में वे विवाह सूत्र में बंध गए। शिखा उसकी आत्मनिर्भरता, खूबसूरती और स्वतंत्र सोच से प्रभावित हुई थी। तब उसे यह नहीं पता था कि प्रेम और विवाह दो अलग अलग संसार हैं। एक में भावना, दूसरे में व्यवहार की ज़रूरत होती है। दुनिया भर में विवाहित औरतों का केवल एक स्वरूप होता है, उन्हें सहमति प्रधान जीवन जीना होता है। वे अपने घर की कारा में कैद रहती हैं। हर एक की दिनचर्या में अपनी अपनी तरह की समरसता रहती है। हर एक के चेहरे पर अपनी अपनी तरह की ऊब। हर घर का एक ढर्रा है जिसमें आपको फिट होना है। कुछ औरतें इस ऊब पर श्रृंगार का मुलम्बा चढ़ा लेती हैं, पर उनके श्रृंगार में भी एक रास्ता होती है। शिखा अंदाज़ा लगाती, सामने वाले घर की नीता ने आज कौन सी साड़ी पहनी होगी? और प्रायः उसका अंदाज़ा सही निकलता। यही हाल लिपस्टिक के रंग और बालों के स्टाइल का था। दुख की बात यह थी कि अधिकांश औरतों को इस ऊब और कैद की कोई चेतना नहीं थी। वे रोज सुबह साढ़े नौ बजे सासों, नौकरों, नौकरानियों, बच्चों, माली और कुत्तों के साथ घरों में छोड़ दी जाती अपना दिन तमाम करने के लिए। वही लंच पर पति का इंतज़ार, टीवी पर बेमतलब कार्यक्रमों को देखना और घर भर के नाश्ते, खाने, नखरों की नोक पलक संवारना, चिकनी महिला पत्रिकाओं के पन्ने पलटना, दोपहर को सोना, सजे हुए घर को कुछ और सजाना, सास की जी हुजूरी करना और अंत में रात को एक जड़ नींद में लुढ़क जाना। कपिल के घर आते ही बीजी ने उसके सामने शिकायत दर्ज की। तेरी बीवी तो अपने को बड़ी चतुर समझती है, अपने आगे किसी के चलने नहीं देती, खड़ी खड़ी जवाब टिकाती है। कपिल को गुस्सा आया। शिखा को एक अच्छी पत्नी की तरह चुप रहना चाहिए, खास तौर पर मां के आगे। उसने घर को कॉलेज का डिबेटिंग मंच समझ रखा है और मां को प्रतिपक्ष का वक्ता। उसने कहा, मैं उसे समझा दूंगा, आगे से बहस नहीं करेगी। उल्टी खोपड़ी की है बिल्कुल, वह समझ ही नहीं सकती। मां ने मुंह बिचकाया। रात उसने कमरे में शिखा से कहा, तुम मां से क्यों उलझती रहती हो दिन भर? इस बात का विलोम भी तो उतना ही सच है। हम विलोम अनुलोम में बात नहीं कर रहे हैं, एक संबंध है जिसकी इज्जत तुम्हें करनी होगी। हम्म, गलत बातों की भी? मां की कोई बात गलत नहीं होती।
हम्म, हम्म, कोई भी इंसान परफेक्ट नहीं हो सकता। कपिल तैश में आ गया। तुमने माँ को इम्परफेक्ट कहा? तुम्हें शर्म आनी चाहिए। तुम हमेशा ज्यादा बोल जाती हो और गलत भी। तुम मेरी आवाज़ बंद करना चाहते हो? मैं एक शांत और सुरुचिपूर्ण जीवन जीना चाहता हूँ। शिखा अंदर तक जल गई इस उत्तर से, क्योंकि यह उत्तर हजार नए प्रश्नों को जन्म दे रहा था। उसने प्रश्नों को होठों की क्लिप से दबाया और सोचा, अब वह बिल्कुल नहीं बोलेगी, यहाँ तक कि ये सब उसकी आवाज़ को भी तरस जाएंगे। लेकिन यह निश्चय उससे निभ नहीं पाता। बहुत जल्द कोई ना कोई ऐसा प्रसंग उपस्थित हो जाता कि ज्वालामुखी की तरह फट पड़ती और एक बार फिर बदतमीज और बदजुबान कहलाई जाती। तब शिखा बेहद तनाव में आ जाती। उसे लगता घर में जैसे टॉयलेट होता है ना, ऐसे एक टॉकलेट भी होना चाहिए, जहाँ खड़े खड़े जहाँ खड़े होकर वह अपना गुबार निकाल ले, जंजीर खींचकर बातें बहा दे और एक सभ्य शांत मुद्रा से बाहर आ जाए। उसे यह भी बड़ा अजीब लगता कि वह लगातार ऐसे लोगों से मुखातिब है जिन्हें इसके इस भारी भरकम शब्दकोश की ज़रूरत ही नहीं। घर को सुचारू सुचारू रूप से चलाने के लिए सिर्फ दो शब्दों की दरकार थी, जी और हाँ जी। कल छोले बनेंगे, जी छोले बनेंगे। पजामों के नाड़े बदले जाने चाहिए, हाँ जी पजामों के नाड़े बदले जाने चाहिए। उसने अपने जैसी कई स्त्रियों से बात करके देखा, सब में अपने घर परिवार घर बार के लिए बेहद संतोष और गर्व था। हमारे ये तो ऐसे हैं, हमारे ये तो वैसे हैं, उनके जैसा कोई नहीं हो सकता। हमारे बच्चे तो बिल्कुल लवकुश की जोड़ी हैं। हमारा बेटा तो पढ़ने में इतना तेज है कि पूछो ही मत। हाँ, शिखा को लगता उसी में शायद कोई कमी है जो इस तरह संतोष में लबालब भरकर मेरा परिवार महान के राग नहीं अलाप सकती। रात को बिस्तर में पड़े पड़े वह देर तक सोती नहीं, सोचती रहती है उसकी नियति क्या है। न जाने कब कैसे एक फुल टाइम गृहिणी बनती जा रही है, जबकि उसने जिंदगी की एक बिल्कुल अलग तस्वीर देखी थी। कितना अजीब होता है कि दो लोग बिल्कुल अनोखे अलग अंदाज में इसलिए करीब आए कि वे एक दूसरे की मौलिकता की कदर करते हों, महज इसलिए टकराएं क्योंकि अब उन्हें मौलिकता बर्दाश्त नहीं। दरअसल वे दोनों अपने अपने खलनायकों के हाथों मार खा रहे थे। यह खलनायक था रूटीन, जो जीवन की खूबसूरती को दीमक की तरह चाट रहा था। कपिल चाहता था कि शिखा एक अनुकूल पत्नी की तरह रूटीन का बड़ा हिस्सा अपने ऊपर ओढ़ ले और उसे अपने मौलिक सोच विचार के लिए स्वतंत्र छोड़ दे। शिखा की भी यही उम्मीद थी। उनके जीवन का रूटीन या ढर्रा उनसे कहीं अधिक शक्तिशाली था। अल सुबह वे कॉलबेल की पहली कर्कश ध्वनि के साथ जग जाता और रात बारह के टन टन घंटे के साथ सोता। बीजी इस घर में रूटीन की चौकीदार तैनात थी।
घर की दिनचर्या में ज़रा सी भी देर सबेर उन्हें बर्दाश्त नहीं थी। शिखा जैसे तैसे रोज़ के काम निपटाती और जब घर सो जाता, हाथ मुंह धो, कपड़े बदल, एक बार फिर अपना दिन शुरू करने की कोशिश करती। उसे सोने में काफ़ी देर हो जाती और अगली सुबह उठने में भी। उसके सभी आगामी काम थोड़े पिछड़ जाते। बीजी का हिदायतनामा शुरू हो जाता, ये आधी आधी रात तक बत्ती जलाकर क्या करती रहती है तू? ऐसे कहीं घर चलता है? ससुर एक सीखा हुआ मुहावरा मुहावरा टिका देते, early the bed and early to rise वगैरह वगैरह। हिदायतें सही होती पर शिखा को बुरी लगती। वह बेमन से झाड़ू झाड़न पोछे का रोजनामचा हाथ में उठा लेती, जबकि उसका दिमाग किताब, कागज़ और कलम की मांग करता रहता। कभी कभी छुट्टी के दिन कपिल घर के कामों में भी उसकी मदद करता। बीजी उसे टोक देती, ये औरतों वाले काम करता तू अच्छा लगता है? तू तो बिल्कुल जोर का गुलाम हो गया है। घर में एक सहज और सघन संबंध को लगातार ठोक पीट कर यांत्रिक बनाया जा रहा था। एकांत में जो भी तन्मयता पति पत्नी के बीच जन्म लेती, दिन के उजाले में उसकी गर्दन मरोड़ दी जाती। बीजी को संतोष था कि वे परिवार का संचालन बढ़िया कर रही हैं। वे बेटे से कहती, तू फिक्र मत कर, थोड़े दिनों में इसे ऐन पटरी पर ले आऊंगी। पटरी पर शिखा तब भी नहीं आई जब दो बच्चों की माँ हो गई। बस इतना भर हुआ कि उसने अपने सभी सवालों का रुख अन्य लोगों से हटाकर कपिल और बच्चों की तरफ कर लिया। बच्चे अभी कई सवालों के जवाब देने लायक समझदार नहीं हुए थे, बल्कि लाड प्यार में दोनों के अंदर एक तर्कातीत तुनक मिजाजी आ बैठी थी। स्कूल से आकर वे दिन भर वीडियो देखते, गाने सुनते, आपस में मार पिटाई करते और जैसे तैसे अपना होमवर्क पार लगाकर सो जाते। कपिल अपने व्यवसाय से बचा हुआ समय अखबारों, पत्रिकाओं और दोस्तों में बिताता। अकेली शिखा घर की कारा में कैद घटनाहीन दिन बिताती रहती। वह जीवन के पिछले दस सालों और अगले बीस सालों पर नज़र डालती और घबरा जाती। क्या उसे वापस अग्निशिखा की बजाय दीपशिखा बनकर ही रहना होगा? मध्यम और मधुर मधुर जलना होगा? वह क्या करे अगर उसके अंदर तेल की जगह लावा भरा पड़ा है? उसे रोज लगता कि उन्हें अपना जीवन नए सिरे से शुरू करना चाहिए। इसी उद्देश्य से उसने कपिल से कहा, क्यों नहीं हम दो चार दिन को कहीं घूमने चले? कहाँ? कहीं भी, जैसे जयपुर या आगरा। वहाँ हमें कौन जानता है, फजूल में एक नई जगह जाकर फंसना। वहाँ देखने को बहुत कुछ है, हम घूमेंगे, कुछ नई और नायाब चीज़ें खरीदेंगे, देखना एकदम फ्रेश हो जाएंगे।
ऐसी सब चीज़ें यहाँ भी मिलती हैं। सारी दुनिया का दर्शन जब टीवी पर हो जाता है तो वहाँ जाने में क्या तुक है? तुक के सहारे दिन कब तक बिताएंगे? बच्चों ने इस बात का मजाक बना लिया। कल को तुम कहोगे अंडमान चलो घूमेंगे। इसका मतलब अब हम कहीं नहीं जाएंगे, यहीं पड़े पड़े एक दिन दरख्त बन जाएंगे। तुम अपने दिमाग का इलाज करो, मुझे लगता है तुम्हारे हार्मोन बदल रहे हैं। हम्म, मुझे भी लगता है तुम्हारे हार्मोन बदल रहे हैं। तुम्हारे अंदर बराबरी का बोलना एक रोग बनता जा रहा है। इन उलझुल बातों में रखा क्या है? शिखा याद करती वे प्यार के दिन जब उसकी कोई बात बेतुकी नहीं थी। एक इंसान को प्रेमी की तरह जानना और पति की तरह पाना कितना अलग था। जिसे उसने निराला समझा वही कितना औसत निकला। वह नहीं चाहता जीवन के ढर्रे में कोई नयापन या प्रयोग। उसे एक परंपरा चाहिए जी हुजूरी की। उसे एक गांधारी चाहिए जो जानबूझकर ना सिर्फ अंधी हो बल्कि गूंगी और बहरी भी हो। बच्चों ने बात दादी तक पहुंचा दी। बीजी एकदम भड़क गई। अपना काम धंधा छोड़कर काका जयपुर जाएगा? क्यों? बीवी को सैर कराने? एक हफ्ते कभी घर से बाहर पैर नहीं रखा। और अब जो आप तीर्थ के बहाने घूमने जाती हैं वह शिखा से नहीं रहा गया और वह कहने लगी, तीर्थ को तू घूमना कहती है? इतनी खराब जुबान पाई है तूने, कैसे गुजारा होगा तेरी गृहस्थी का? काश गोदरेज कंपनी का कोई ताला होता मुंह पर लगाने वाला, तो ये लोग उसे मेरे मुंह पर जड़कर चाबी सेफ में डाल देते। शिखा ने सोचा, सच ऐसे कब तक चलेगा जीवन? बच्चे शहजादों की तरह बर्ताव करते। नाश्ता करने के बाद झूठी प्लेटें कमरे में पड़ी रहती हैं मेज़ पर। शिखा चिल्लाती, यहाँ कोई रूम सर्विस नहीं चल रही है, जाओ अपने झूठे बर्तन रसोई में रख कर आओ। नहीं रखेंगे, क्या कर लोगी? बड़ा बेटा हिमाकत से कहता। ना चाहते हुए भी शिखा मार बैठती उसको। एक दिन बेटे ने पलटकर उसे मार दिया। हल्के हाथ से नहीं, भरपूर घूंसा मुंह पर। होंठ के अंदर एक तरफ का मांस बिल्कुल चिथड़ा हो गया। शिखा सन्न रह गई। ना केवल उसके शब्द बंद हो गए, जबड़ा भी जाम हो गया। बर्तन बेटे ने फिर भी नहीं उठाए। वे दोपहर तक कमरे में पड़े रहे। घर भर में किसी ने बेटे को गलत नहीं कहा। बीजी एक दर्शक की तरह वारदात देखती रहीं। उन्होंने कहा, हमेशा गलत बात बोलती हो, इसी से दूसरे का खून खौलता है। शुरू से तूने जैसी ट्रेनिंग दी वैसा वह बना है। ये तो बचपन से सिखाने वाली बातें हैं। फिर तू बर्तन उठा देती तो क्या घिस जाता? उन्हीं के शब्द शिखा के मुंह से निकल गए। अगर यह रख देता तो इसका क्या घिस जाता?
बदतमीज कहीं की बड़ों से बात करने की अकल नहीं है, बीजी ने कहा। ससुर ने सारी घटना सुनकर फिर एक मुहावरा टिका दिया, As you sow so shall you reap. Kapil ने कहा, पहले सिर्फ मुझे सताती थी, अब बच्चों को भी शिकार कर रही हो। शिकार तो मैं हूं, तुम सब शिकारी हो, शिखा कहना चाहती थी, पर जबड़ा एकदम जाम था, होंठ अब तक सूज गया था। शिखा ने पाया परिवार में परिवार के शर्तों पर रहते रहते न सिर्फ वह अपनी शक्ल खो बैठी है वरन अभिव्यक्ति भी। उसे लगा वह ठूंस ले अपने मुंह में कपड़ा या सी डाले इसे लोहे के तार से। उसके शरीर से कहीं कोई आवाज़ न निकले, बस उसके हाथ पांव परिवार के काम आते रहें। ना निकले इस वक्त मुंह से बोल, लेकिन शब्द उसके अंदर खलबलाते रहेंगे। घर के लोग उसके समस्त रंध्र बंद कर दें, फिर भी ये शब्द अंदर पड़े रहेंगे, खौलते और खदकते। जब मृत्यु के बाद उसकी चीरफाड़ होगी तो ये शब्द निकल भागेंगे शरीर से और जीती जागती इबारत बन जाएंगे। उसके फेफड़ों, गले की नली से, अंतड़ियों से चिपके हुए ये शब्द बाहर आकर तीखे, नुकीले, कटीले, जहरीले असहमति के अग्रलेख बनकर छा जाएंगे घर भर पर। अगर वह इन्हें लिखते तो एक बहुत तेज एसिड का आविष्कार हो जाए। फिलहाल उसका मुंह सूजा हुआ है, पर मुंह बंद रखने मुंह बंद रखना चुप रहने की शर्त नहीं है। ये शब्द उसकी लड़ाई लड़ते रहेंगे। और यहीं यह कहानी समाप्त हो जाती है। ममता कालिया जी की इस कहानी में शिखा उन सभी स्त्रियों का प्रतिनिधित्व करती है जो आज के समाज में भी, आज जो आधुनिक समाज कहा जाता है, अति आधुनिकता की ओर बढ़ते हुए समाज में पढ़ी लिखी स्त्रियां घर की कारा में बंद हैं। आज भी ऐसे पुरुष हैं, आज भी ऐसे परिवार हैं जो घर की बहू को सिर्फ जी हुजूरी करने वाली एक मशीन के रूप में देखते हैं। आशा करती हूँ यह कहानी आपको पसंद आई होगी। इसी तरह की प्रसिद्ध और अच्छी हिंदी कहानियों को सुनने के लिए, पढ़ने के लिए आपका मेरे चैनल अल्पना वर्मा पर स्वागत है। धन्यवाद।